अपस्अ वा प्रिती साहू आपका स्वागत करती हूं आपके अपने यूटूब चैनल कुक्वित प्रिती साहू में आज बना रहे हैं हम ये कन्डेंस मिल्ग सभी थायों में यूस होने वाला यह कन्डेंस मिल्ग है इसको डालने से हमारी मिठाईयां अब बहुत अच्छा आता है और इसको हमिने सिर्फ बाँच मिट बिनाके तयार किया है और जो डिखिया गार टरिफिय को पूरा देखिये गार वीडियो पूरा वाच कर करते हैं कि इस कंडेंस की मिल्क को हमने 5 मिट में कैसे बनाया है इसके लिए हमने सबसे पहले दो कप दूद ले लिया है आप मेसरमेंट किसी भी बरतन से कर सकते हैं कटोरी से भी कर सकते हैं और याप मेजरिंग कप से भी कर सकते हैं इसमें मैंने जल्दी से हमारा क्युक इन सब को हम मिला के तीनों चीजों को अच्छे से मिला लेंगे इसमें कोई लंस ना रहें और ये मेरा दूद जो है नॉर्मल टेंपरेचर का दूद है इसको नॉर्मल टेंपरेचर का नॉर्मल दूद है ये टॉर्ण मिल्क है तो यह बहुत ही आसानी से बनके तैयार हो जाता है तो इस तरीके से इसको हम पहले गैस के नीचे इसको मिला लेंगे अब हमने गैस पर रख दिया है और तुरंद इसमें हम एक कप यहाँ पर हमने शकर डाल दी है आप सकर थोड़ी कम भी कर सकते हैं यहाँ पर मैंने एक कप पूरा शकर यहाँ पर डाल दी है और इसको मिला के शकर को गोल देंगे गैस ओन कर देंगे और इसको चलाते हुए हम पकाएंगे कंटिन्यूइ इसको हम चलाते रहेंगे कुछ ही मिनेट या 5 मिनेट में ये विल्कुर थिक होने लग जाता है कोई ज्यादा टाइम नहीं लगता इसको आप इसको कंटिन्यू चलाते रहें जिससे कि इसमे कोई लम्स ना पढ़े और इसमें नीचे कोई तरी में लगे ना क्योंकि मिल्क पाउडर और कॉनिस्टर दोनों ही तरी में लगने का डर रहता है इसलिए इसको कंटिनू चलाना बहुत जरूरी है इसलिए थोड़ी देर में ठिक होने लगेगा वाल आते ही ये ठिक होने लगेगा आप देखते जाइएगा पाश मिट में ये बन के बहुत जल्दी तयार हो जाता है इस Condenses Milk से बहुत ही अच्छी मिटाई हैं और हम dessert बनाके तैयार कर सकते हैं आइस-क्रीम बनाने में हम इसका यूज कर सकते हैं और बनाना भी इतना आसान है इस Condenses Milk को इसमें एक जरूरी बात है जब ये बन जाता है Condenses Milk इस स्टेच में आजाता है जब इसमें मैंने एक चुटकी वेकिंग सोडा डाला है ये खाने वाला सोडा है जिसे मीठा सोडा बोलते हैं इसको इस स्टेच में सबसे आखरी में डालेंगे जिससे कि सकंडेंस मिलक का कलर वाइट रहेगा यदि आप में सोडा को पहले ही डाल तो इसका color dark brown हो जाएगा यदि आपको color brown चाहेए ताप पहले डाल दीजिए आप इस तरीके से आप चमच में इसका test कर सकते हैं कि आप एक उली से हमारी बनके तैयार हो जाती है तो आप इसको जरूर बनाईएगा और मेरे साथ जरूर share कीजिएगा कमेंट कर की मुझे बताईएगा रेसेपी पसंद आई हो तो आप इसको लाइक कीजिएगा चैनल को सबस्ट्राइब कीजिएगा वैल आइकन को जरूर प्रिस कीजिएगा मिलते नक्स वीडियो में जब तक के लिए थैंक यू